माई मादर एट 66 मेरी माँ 66 की उम्र में बहुत अच्छी कविता है कमला दाज जी की दोड़ा लखी हुई और भारत की यह बहुत इनॉमिनेंट पोईटेस हैं इन्होंने अपने कहानियों की माध्यम से जो पारिवारिक इस्ततियां हैं पारिवारिक चुड़र हैं पारिवार थोड़ा सपन पहले पोईट के बारे में जान लेते हैं कमला दास जनम मुवाता 1934 से दो जार नों का इनका जीवन का लेए पैदा हुई यह मालाबार केरला में पैदा हुई और यह भारत की नाई जानी पैचानी है पैचानी जाती है इंडिया आज भारत की फोर्मोस्ट गवरनी ङव्यत्रीयों में इनका जो कारी में इनकी तरफ इंकी अर्जीनिरिटी याफ मॉलिक्टा के लिए वर्सेटिवी मॉलिक्टा के लिए और इंडिजीनियस फिलेवर सवदेसी रंग के लिए अपनी देश की मिट्टी का जो सवधेसी रंग है सवधेसी फ्लेवर है और बावुमुकी परतिपा की धनी है और मॉलिक्ता के साथ लिखती है इस बात के लिए इनको जाना जाता है इन्होंने बहुत सारे नोवल प्रकाशित के याने की उपन्यास और शोट इस टोरीच लगू कहानियां इंगलिस के अंदर भी और साथ में मले आलम के अंदर भी और अंटर दे नेम इन्होंने अपना नाम बनाया है मादवी कुट्टी इनका पीनने में यह मतलब यह इस नाम से लिखती है मादवी खुट्टी की नाम से अपने पोईम्स को अपने वक्स को यह लिखती है तो यह ज़रूर ध्यान रखें मादवी खुट्टी कौन है तो कमलादास का उपनाम है यह इनके कुछ कारिये आपके बताएगे हैं आपको जैसे इनका जो फेमस कारिय था एल्पावेट ओप लस्ट और यह 1977 में आया एक कलेक्शन ओप शोर्ट स्टोरीज लगू कानियों का एक संग्रे जैसका नाम था पदमावती दा हारलोट पदमावती विश्या और अधर स्टोरीज यह पाठाय उन्निस्सो बानवे के अंदर और इन्होंने इसकी साथ में पांच किताबें और कई परकार की पोईट्रियां प्रकाशित करी हैं यह एक स्विधन सिल्क वियत्तरी हैं जो कैप्चर करती हैं यानि की पकड़ती हैं कॉम्प्लेक्स जटिल सब्टिलिटी जो समश्याएं हैं हूमन रिलेशंशिप मानव सम्मंदों के लिरिकल इडियम और इनकों संगितात्मक इडियम के रूप में प्रसुत करने का प्रयास करती हैं मारी मदर 66 इसका अच्छा एक्जामपल उधारन है मारी मदर 66 के अंदर राइटर ने बताना चाहा है कि किस प्रकार से जब हम प्रदवस्ता में पहुंचाते हैं तो हमें उसको खोने का डर किस प्रकार से सताता है और कैसे हमारे दिमाग में कौन-कौन ची भावनाई हमें घेर लेती हैं उसके बारे में बताने का प्रियास की है राइटर अपनी मा के साथ कोचीन एरपोर्ट जा रही है और रास्तिक के अंदर उसने अपनी मा को देखा तो उसकी मा का चेरा एकदम डल हो चुका था निरस हो चुका था उसके चेरे पे कोई चमक नहीं थी और उसको लग रहा था कि मेरी मा शायद अब बचेगी नहीं मेरी मा उतनी बूड़ी हो चुकी है जितने बूड़ी हो जाती है यानि कि वो लास्ट अवस्ता में पहुँच कही है अब वो शायद नहीं बच पाएगी उनकी मृत्ति हो जाएगी तो इस परकार से नहीं एजिंग की जो प्रोसेस होती है नेचुरल प्रोसेस होती है उसको बताने का प्रियास किया है चलिए देखते हैं driving from my parents home driving यानि गाड चलाते हुए from यानि say my parents मेरे माता पिता के घर से home घर से कोचिन कहां जारी है कोचिन last Friday पिछले सुक्रवार को morning सुबै आई सा मैंने देखा मैं मदर मेरी मा को beside बगल में मैंने मेरी मा को मेरे बगल में देखा पिछले सुक्रवार की बात है सुबै की बात है मैं अपनी माता पिता के घर से कोचिन एरपोर्ट जा रही थी तो मैंने बगल में मेरी मा को देखा डोज वो उंग रही थी open mouth उनका मुँ खुला हुआ था हर face उनका चेहरा SN SN बोलते हैं राक की तरह corpse lass उनका चेहरा लास की राक की तरह हो रहा था and realize और मैंने महसूस किया with pain दर्द के साथ that see was as old कि वो इतनी बोड़ी हो चुकी है ऐसी look जितनी वो दिखाई दे रही है उनको देखकर writer ने महसूस किया कि मेरी मा उतनी बोड़ी हो चुकी है जितनी वो दिखाई दे रही है कहने का मतलब मेरी मा शायद नहीं बचेगी बहुत जल्द इंसका दिहान दो जाएगा but soon अभी negative विचार दिमाग में आया उनके कि मेरी मा पता नहीं मुझे चोड़ कर चली जाएगी तो उन्होंने अपने इस negative thought को दूर करने के लिए क्या किया कुद कहती है कि soon जल्द ही put रख दिया that उस thought विचार को अवे दूर लेकिन जल्द ही मैंने उस विचार को दूर कर दिया कौन सा विचार मा को कोने का विचार लो सिंग ओफ और मदर और क्या किया फिर उसने and or look देखना शुरू कर दिया आउट यानी बाहर बाहर क्या देखा नोंने young trees भागते हुए पेड जवान पेडों को sprinting भागते हुए देखा नोंने मेरी children प्रसनचित बच्चे spilling बाहर निकलते हुए देखे कहां से आए अपने घरों से वो बाहर आकर खेलने के लिए जा रहे हुँगे तो उनको देखा तो writer ने अपने विचार को दूर करने के लिए अपने negative thought को दूर करने के लिए car के बाहर देखा तो car के बाहर क्या देखे उसको भागते वए पेड़ दिखे, यहां पर भागते वए पेड़ समय का प्रतीक है, कि समय कितना तेजी से गुजरता है, यह पता ही निचलता, और जो बच्चे निकलते हैं, वो खुशी का प्रतीक ही तरह से, क्यों बच्पन ही आदमी के लिए सबसे अमेरी का दिन होता है, बच कहां पहुंचाते हैं एयरपोर्ट पहुंचाते हैं बट्याने लेकिन आप्टर यानि के बाद एयरपोर्ट्स यानि की हवायड़े की सिक्यूरिटी चेक वहाँ पे जो जांच वत्तिव जांच को करवाने के बाद स्टेंडिंग में खड़ी हो गई कुछ याड गज की दूरी पर कुछ गज की दूरी पर खड़ी होकर आई लुक मैंने फिर देखा अगें दुबारा से एठर उसको वान कलरलेस पेल पीला पड़ा हुआ मैंने एक बार फिर अपनी मा की चेहरे को देखा जो वान था और मतलब वान यानि कलरलेस और वो पीला पड़ा हुआ था और ऐसा था जैसे की लेट विंटर्स मौन अंतिम सरद का चांद हो अंतिम सरद रित्व का चांद होता है वैसा मेरी मा का चेहरा हो रहा था और मैंने फिर मैंसूस किया वही पुराना और यानि पुराना फैमिलियर परिचित एक दर्थ और एक बार फिर मुझे वही पुराना परिचित दर्थ याद आ गया ये दर्थ कब का था ये दर्थ था मेरे बचपन का दर्थ मेरे बचपन का दर्थ भी यही था कि मेरी मां मुझे चोड़ कर चली जाएगी बट लेकिन मैंने इतना ही कहा कव्यत्री ने अपनी मन को समझाया समझा कर उसने अपने विचारों को अपनी भावनाओं को मां के सामने पेशने करने का भावना बनाया और उसने अपनी दुख को चुपाने के लिए मास को सिर्फ इतना ही बोला कि अमा हम जल्द मिलेंगे कहने का मतलब यह है कि राइटर जो पोईट हो चाती है कि जब मैं दुबारा वापस आऊ तो मेरी मां मुझे ही मिले और उसने एक ही काम किया वहाँ पर वो काम क्या था इसमाईल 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 मस्कुराती रही मस्कुराती रही मस्कुराती रही ताकि मेरी मां को यह पताने चले कि मेरी वीटी मेरे बारे में क्या सोच रही है तो इस पर कार्च देखा जाए तो कविता बहुत अच्छी कविता है और किस तरही की चनों ने अपने दुख को अपने दर्द को मास से अलग होने की दर्द को इसने कैसे अपने कविताओं के अंदर पेश करने का प्रियास किया है अच्छा प्रियास है एक बार दुबारा फिर देख लेते हैं पन इसमें कवित ने क्या मैसूस किया कि मेरी माँ बूड़ी हो चुकी है यानि कि उतनी बूड़ी हो चुकी है जितनी वो दिखाई दे रही है तो राइटर ने क्या किया इस विचार को दूर करने के लिए राइटर ने कार के बार देखा कार के बार उसे क्या दिखाई दिया कार के बार उसको दोड़ते हुए पीड़ दिखाई दिए और घरों से बार निकलते हुए बच्चे दिखाई दिए उसके बाद में कहां पहुंच गए एरपोर्ट पे पहुंच गए वहां पहुंचने के बाद में सीक्योर्टी जांच हुई और कुछ गज की दूरी पे खड़े होकर उसने एक बार पिर अपनी मा को देखा और अपकी बार उसका जुमा का चेरा था उसने तुलना करी अंतिम सरद के चांद से पहले तुलना करी थी लास की राक से हो भी मतलब दूसर होती है इसमें कोई रंग नहीं होता फिकी होती है और इस परकार चंतिम सरद का चांद भी पिला होता है इसके अंदर कोई चमकाबा नहीं होती है और फिर वही पूरा नादर उसको यादा का एक बार फिर कि मेरी मा मुझे छोड़कर चली जाएगी इसलिए राइटर ने वहाँ पर जो कुछ कहना चाहा सरफ इतना ही कह सकी सी यू सून अम्मा अम्मा हम जल्द मिलेंगे और एक ही काम किया उसने इसमाइल इसमाइल एंड स्माइल मस्कुराती रही मस्कुराती रही मस्कुराती रही ठीक है अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें थैंक्यू